बदलना कौन चाहता है? मजबूर कर देते हैं लोग।
हेलो ब्यूटीफुल पीपल, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT Lovers111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो लेकर आई हूँ मैं CANDLE WAX READING पर। CANDLE WAX READING की शुरुआत करूँ इससे पहले आप सभी को एक जानकारी देना चाहती हूँ कि आज है मेरा जन्मदिन। जी हाँ गाइस, आज मेरा बर्थडे है। तो आप में से कई लोगों को पता है, कुछ लोगों को नहीं मालूम, मैं जिक्र नहीं करती हूँ, पर फिर भी आप सभी का प्यार और आशीर्वाद 3 सालों से, अ, मुझे मिला है। मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ गाइस, आप लोगों की वजह से ही ये फैमिली आज इतनी बड़ी हुई है और भविष्य में भी मैं जानती हूँ कि आप लोगों का ऐसा ही प्यार, साथ, सपोर्ट, हेल्प मुझे मिलेगा, इस चैनल को मिलेगा, क्योंकि आप इस फैमिली का एक बहुत बड़ा हिस्सा हो। आपके बिना मैं अधूरी हूँ। तो आज मेरे जन्मदिन के अवसर पर आप सभी को तहे दिल से शुक्रिया। पहले से ही एडवांस में मैं आप सभी को thanks कहना चाहती हूँ। आप सभी का आशीर्वाद इसी तरीके से मुझ पर और मेरे इस फैमिली पर रहे, यही मैं चाहती हूँ। Thank you so much. तो गाइस <clears throat> आज CANDLE WAX READING में आपके पर्सन की सोच पर, अ, जो है निर्भर करती है। आपके पर्सन आखिर सोचते क्या है, वो जब खाली रहते हैं या जब भी उनका कोई काम नहीं होता तो इस व्यक्ति का दिमाग आपको लेकर या इस संबंध को लेकर या इस रिलेशनशिप में हो रही समस्या को लेकर या भविष्य को लेकर कुछ प्लानिंग, कुछ आइडियाज़, ये व्यक्ति आखिर क्या सोच रहा है, इसी पर आज हम CANDLE WAX READING करने वाले हैं। तो कलेक्टिव रीडिंग है, शायद सभी की भावनाएँ मैच ना हो क्योंकि जनरल रीडिंग होती है, आप जानते हो। अ, पिक कार्ड रीडिंग, अ, भी नहीं है ये, और ये कोई, अ, जो है पर्सनल रीडिंग भी नहीं है जिससे सारी की सारी हकीकत या जानकारी आपको मिल जाए। कुछ आइडियाज़ या कुछ जानकारी आपको अवश्य से मिलेगी। अगर रीडिंग मैच होती है तो ये आपकी है, वरना नहीं है गाइज। तो चलिए इतना कहते हैं और स्टार्ट करते हैं आपकी CANDLE WAX READING। Universe सही मार्गदर्शन दीजिए हमें, बताइए यूनिवर्स कि ये व्यक्ति आखिर क्या सोच रहे हैं, इनकी भावनाएँ कैसी है। कुछ तस्वीरें हमें दिखाइए यूनिवर्स, इस व्यक्ति की जो वास्तविकता है, जो सच्चाई है, उसकी जानकारी हमें करवाइए, अवगत करवाइए इस व्यक्ति की हालत से। कितना मुश्किल हो रहा है इस व्यक्ति के लिए सेपरेशन, जुदाई। क्या ये अपने पर्सन को, अपने पार्टनर को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं?
क्या ये व्यक्ति एक तरफा प्यार कर रहे हैं या ये भविष्य के लिए कुछ सुनहरे सपने देख रहे हैं? अल्फ़ाबेट वी और अल्फ़ाबेट एस निकल कर आया है। अल्फ़ाबेट एफ भी आया है आज रीडिंग में। नंबर टू खास है आज। गाइस, कौन कहता है कि सिर्फ नज़दीक होने से प्यार होता है? इस व्यक्ति के अंदर तो मैं इस तरीके की मुस्कुराहट देख रही हूँ ना, जैसे कि ये व्यक्ति आपको जब याद करता है, आपके बारे में जब सोचता भी है ना, इसके चेहरे पर मुस्कुराहट है। सिर्फ नज़दीकियों से प्यार का एहसास या प्यार को नापा नहीं जा सकता, तोला नहीं जा सकता। कोई व्यक्ति अगर आपके बारे में सोचकर भी अगर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट है तो आप समझ लीजिए कि वो व्यक्ति आपके कितने करीब है। फिजिकली, शारीरिक तौर पर ये व्यक्ति भले ही आपसे दूर है, पर इसका जो माइंड है, इसका जो थिंकिंग है, ओवर थिंकिंग मैं कहूँगी, वो ओवर थिंकिंग भी जो है इस व्यक्ति के लिए आपके प्यार के एहसास को जताता है, दिखाता है। ये व्यक्ति मन ही मन यही सोचता है कि सिर्फ नज़दीकियों से प्यार नहीं होता, बल्कि दूर होकर भी अगर किसी का एहसास भी आपके चेहरे पर मुस्कुराहट लेकर आता है तो वो ही प्यार है। आप एक ऐसा कारण हो इस व्यक्ति के जीवन में जो इसे मुस्कुराने की एक वजह देता है, रीज़न देता है।
अनब्रेकेबल बॉन्ड जिसे हम कहते हैं ना कि कभी ना टूटने वाला रिश्ता या कभी ना टूटने वाला एहसास, इस एहसास की कमी बिल्कुल भी नहीं है आपके साथ। वाओ, वर्ल्ड का यहाँ पर अगर आप देखोगे तो देखो सर्कल कितना खूबसूरत सर्कल यहाँ पर बना है। कहीं ना कहीं आप दोनों का जर्नी, आप दोनों का सफ़र यहाँ पर मैं साथ में देख रही हूँ। और एक ऐसा बंधन है जो टूटने से रहा। ये बंधन टूटने वाला बंधन तो है ही नहीं गाइस। मुसीबतें झेलते हुए, मुसीबतों को पार करते हुए किनारे तक पहुंचना या किनारे तक पहुंचने वाली ही जो है ये रीडिंग है। सर्कल दिखा है, अनब्रेकेबल बॉन्ड, अटूट रिश्ता जिसे तोड़ना आसान नहीं है। वैसे भी आप अगर किसी के साथ एक समय चक्र से जुड़े हुए होते हो, समय चक्र का मतलब होता है कि इनकी ज़िंदगी से भी आपका लेना देना है और आपकी ज़िंदगी से भी इस व्यक्ति का कुछ ना कुछ जुड़ाव है, और ऐसा जुड़ाव होता है जो टूटता नहीं है। <clears throat> देखने में दूरी नज़र आएगी, देखने में कॉम्प्लिकेशंस नज़र आएगी आप दोनों के रिलेशनशिप में, अलग हो गए हो ऐसा फील होगा, रिश्ता टूट गया है ऐसा फील होगा, लेकिन साइकिल में जुड़ा हुआ जो व्यक्ति होता है वो कभी अलग नहीं होता, वो साथ-साथ हर चीज़ को फेस कर रहा होता है। आप दोनों का भी रिलेशनशिप जो है ऐसे ही साइकिल से जुड़ा हुआ यहाँ पर क्लियर कट इमेज दिख चुका है। आप जानते हो आपके पर्सन क्या सोचते हैं। ये व्यक्ति खुद से एक वादा करता है हमेशा, जब भी ये व्यक्ति <clears throat> खामोश है या चुप है तो इसके दिमाग में बस एक वादा चल रहा होता है कि मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, I will never leave you, मैं कभी तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, तुम्हारा साथ मैं कभी नहीं छोड़ूंगा। ऐसा ये वादा खुद से करता हुआ नजर आया है। ना आपका ये साथ छोड़ने के लिए तैयार है, ना ही ये व्यक्ति आपसे दूर होने के लिए तैयार है। ये व्यक्ति तो हमेशा आपकी फिक्र कर रहा है, साथ में रहना चाहता है ये व्यक्ति आपके साथ। हमेशा प्यार करना चाहता है ये व्यक्ति आपके साथ।
यहाँ पर सवाल सिर्फ आपका और इनका ही है। ये जब भी सोचते हैं तो ये आपके और इनके बारे में सोचते हैं, उस सोच में कुछ और नहीं होता। जो वादा ये व्यक्ति आपसे करना चाह रहे हैं उस वादे को कैसे पूरा करना है, इन चीज़ों के बारे में बहुत ज़्यादा ये व्यक्ति ओवरथिंक करता है, गहराई से सोचता है कि कैसे सॉल्व किया जाए, प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया जाए, सॉल्यूशन कैसे निकाला जाए, ऐसा क्या करे कि हम दोनों एक हो सकते हैं, ऐसा क्या करे कि हम दोनों का प्यार आगे बढ़ सकता है, ऐसा क्या करे कि उसका हाथ कभी मेरे हाथों से छूटे ना। अल्फ़ाबेट वी आज दो बार मुझे देखने को मिला है रीडिंग में, नंबर वन और अल्फ़ाबेट एल भी दिखा है। इस व्यक्ति का दिल ही जानता है कि आप क्या हो इनके लिए। इस व्यक्ति के दिल से बड़ा कोई भी प्रूफ नहीं है। आप क्या हो, आपका प्यार कितना खास है, आपकी कितनी ज़रूरत है, आपकी डिमांड कितनी है इस व्यक्ति की लाइफ में। ये व्यक्ति जानता है इस बात को, शायद आप नहीं, इनका दिल ही जानता है। खास खास ही होता है गाइस, और वो खास जगह आपने बनाई है इनके मन में। एक बहुत बड़ा सर्कल कहीं ना कहीं ज़ीरो की तरफ भी इशारा करता है मुझे। कि जितना भी आपके साथ चला है ये व्यक्ति, जितने दिनों का आपका संबंध या जितने सालों या महीनों का आपका संबंध रहा है, स्टेप बाय स्टेप ये आपके साथ चला है। पर अब देखती हूँ कि बिल्कुल बैक टू नॉर्मल वाली लाइफ हो गई है, बैक टू ज़ीरो वाली लाइफ यहाँ पर नज़र आती है।
जितनी भी अब अब तक जो है आप दोनों ने मिलकर जो दुनिया बनाई है, जितनी खुशियाँ एक दूसरे के साथ शेयर की है, गम शेयर किए हैं, खुशियाँ बनाई है, एक भरोसा आप दोनों ने जो भी बनाया है, वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इन्हें जो है फिर से चाहिए, या आप कह लीजिए कि उन चीज़ों की तलाश ये व्यक्ति कर रहा है अपनी सोच में कि वो दिन पहले वाले चाहिए, वो व्यक्ति पहले वाला चाहिए, उसके साथ हंसना है, मुस्कुराना है, खुश होना है, वो दिन कितना अच्छा था, वो समय कितना खास था, वो व्यक्ति कितना खास था। उन चीज़ों का जो है एक कहते हैं ना कि तड़प या फिर कह लीजिए डिमांड इनके एनर्जीज में दिखी है, इनकी सोच में दिखी है। आपके सामने ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करता है अपने आप को, झिझक नहीं महसूस करता। ओपन अप मतलब पूरा का पूरा खुलकर अगर दिल से कुछ कहना चाहे तो आपके साथ कह सकता है, झगड़ना चाहे तो आपके साथ झगड़ सकता है, कुछ पसंद नहीं आया तो मुंह पर बोल सकता है। मतलब आप एक ऐसे इंसान हो इनके लिए जिसके पास रहने से भी इस व्यक्ति को ना कंफर्ट महसूस होता है, आराम मिलता है। दिक्कत हो गई कुछ चीज़ों को लेकर तो आप उसे आसानी से जो है हल कर दोगे। ये व्यक्ति जितना भी थक कर आपके पास क्यों ना आए, आपके पास आकर इस व्यक्ति को वो वो एहसास होता है, वो सुकून मिलता है, वो शांति मिलती है कि अब मैं एक सुरक्षित हाथों में हूँ या एक सुरक्षित इंसान के साथ हूँ। सुरक्षा का जो घेरा होता है ना, हर इंसान के साथ महसूस नहीं होता, वही सुरक्षा ये व्यक्ति आपके साथ महसूस करते हैं। हर किसी के साथ इनका ये कंफर्ट जोन कभी नहीं रहता। आप जानते हो, आपको मैं एक बहुत सीक्रेट बात जो मुझे यहाँ पर नज़र आई है मैं बता दूँ कि ये व्यक्ति घड़ी घड़ी हर पल अपना फ़ोन बहुत चेक करता है गाइस। कुछ सोचता है, आपके बारे में सोचता है, फिर ये अपना फ़ोन चेक करता है कि कहीं कुछ आया है आपकी तरफ से। मतलब इनका अपने फ़ोन को देखने का जो कारण होता है वो आपसे जुड़ा हुआ है। रीज़न आप हो। हर मिनट या हर सेकंड कि क्या कुछ आपकी तरफ से आया है या कुछ आपके बारे में जानना है या आपके बारे में कुछ जानकारी मिल सकती है या आपकी तरफ से फ़ोन आ गया है। इस तरीके से जो है बार बार इस व्यक्ति का ध्यान आकर्षण इसके फ़ोन की तरफ होता है और वजह हो आप। खलीस तो डेफिनेटली है इनके मन में, <clears throat> खट्टापन भी मुझे नज़र आता है। एक दो काले ड्रॉप्स दिखे हैं यहाँ पर कि चलते चलते अचानक से कैसे ये पीछे रह गए या चलते चलते आप दोनों के बीच में इतनी डिस्टेंस कैसे पैदा हो गई, रिलेशनशिप सुरक्षित क्यों नहीं हो पाया या कर नहीं पाए। इन सारी चीज़ों का खट्टापन तो ज़रूर है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोगों ने इस व्यक्ति को बहुत ज़्यादा समझाने की या इस व्यक्ति के कांटेक्ट में जाने की बहुत बार कोशिश की है। ऐसा मुझे आपकी एनर्जी भी दिख रही है, ऐसा आपका, आपकी तरफ से हुआ है। और शायद ये व्यक्ति उस समय उस आपके दिए हुए ऑफर्स को या आपके दिए गए सुझाव को या वापस कम बैक करने का जो आपका, आपकी तरफ से जो एक चांस था, उस चांस को भी ये व्यक्ति मिस कर चुका है, ऐसा लग रहा है। कुछ चुभती हुई बातों ने आपके दिल को तोड़ा है। इस व्यक्ति ने कुछ चुभती हुई बातें कही है आपसे, कुछ कड़वे बोल बोले होंगे, कुछ देखिए कड़वे बोल कहा और इतने सारे गिरे हैं इनके इमोशंस, फीलिंग्स। यहाँ पर ज, वाव, इन काले ड्रॉप्स में भी कुछ अक्षर दिखे हैं। न अक्षर जो हिंदी का जो न अक्षर होता है, न अक्षर दिखा है, ज दिखा है। यहाँ पर काले ड्रॉप्स में भी अक्षर निकल कर आए हैं।
खुद के लिए ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए इस व्यक्ति को। ये व्यक्ति जितना मैं देख रही हूँ कि जितना, जितनी भी चाहते हैं वो आपके लिए ही है कि भले ही मुझे कुछ मिले ना मिले, मेरी जीवन अच्छी हो ना हो, ज़िंदगी में वो सब कुछ मैं हासिल कर पाऊँ या ना कर पाऊँ, पर उस व्यक्ति के जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होनी चाहिए। बहुत ख़ास हो आप इनके लिए। जितना ये व्यक्ति पिछली बातों को कुरेदता है या जितना भी पास्ट की चीज़ें, बातें गम वाली हो, याद आती है, तो डेफिनेटली मायूस भी हो रहा है ये व्यक्ति। कभी इधर भटक रहा है, कभी उधर भटक रहा है, कभी इस बारे में सोच रहा है, कभी कुछ और सोच रहा है, स्ट्रेट बातें करना चाह रहा है आपसे। जिसे आसानी से पाया जा सकता है इस व्यक्ति को वो नहीं चाहिए। इस व्यक्ति को वो चाहिए जिसे पाने में इसे मुश्किल हो रही है, यानी कि आप। ये चाहे तो कुछ भी हासिल कर सकते हैं, ये चाहे तो अपनी मनमानी कर सकते हैं, ये चाहे तो अपने जीवन को किसी और के साथ सेटल भी कर सकते हैं, पर इस व्यक्ति को वो नहीं चाहिए जो इसे आसानी से मिल रहा है। किसी और की तरफ देखना भी पसंद नहीं है इस व्यक्ति को, किसी के बारे में सोचना भी पसंद नहीं है इस व्यक्ति को। आपके अलावा कोई पसंद भी नहीं आता इस व्यक्ति को। पहले आप किसी के भी हो या ये व्यक्ति किसी का भी हो, पहले कैसे भी आप दोनों के रिलेशनशिप रहे हैं, पर ये व्यक्ति अब ये जानता है कि आप इनके हो और सिर्फ इनके हो।
इस प्यार को पाने की और आपको पाने की कोशिश ये व्यक्ति करना चाहते हैं, इनकी सोच में ये दिख रहा है। अलग होना संभव नहीं है इस व्यक्ति के लिए। हार नहीं मानना चाहते, कोशिश लगी हुई है, कोशिश जारी है। किसी के साथ ना होकर भी अगर आप किसी के बारे में फील कर रहे हो, किसी को याद कर रहे हो, किसी को बिना छुए भी उसको महसूस कर रहे हो, उसको अपने करीब फील कर रहे हो, तो इससे अच्छा प्यार क्या हो सकता है। पवित्र प्यार। कभी-कभी शब्द कम पड़ जाते हैं, अपनी तकलीफ़ें नहीं बताई जाती। बस दिल ये चाहता है ना कि वो सामने वाला जो व्यक्ति है वो बस चुपचाप से सुन ले मेरे दर्द को, मेरी तकलीफ़ों को, मेरी भावनाओं को, और मुझे एक बार संभाल ले। बस ऐसा ही दिखा है इस वक्त के रीडिंग में। क्या बिगड़ा, कितना बिगड़ा, कैसे सुधरेगा, कब तक सु-, सु-, सुधरेगा, ये जो भी तमाम जो चीज़ें चल रही है आप दोनों के बीच में ना, सुधारना चाहते हैं, किसी से बहस नहीं करना चाहते, क्योंकि ये जानते हैं कि बहस का, बहसबाजी करके किसी को समझाने का कोई अर्थ नहीं। अगर ये समझाना चाहते हैं तो बस आपको समझाना चाहते हैं कि तुम मेरे लिए क्या हो, ये मेरे दिल से पूछो, ये मेरा दिल जानता है या मैं जानता हूँ। आप दोनों एक हो। इस व्यक्ति की नज़रों में, इस व्यक्ति की सोच में, इस व्यक्ति के दिमाग में आपका कोई दूसरा वजूद है ही नहीं, क्योंकि ये व्यक्ति आपको अपने अंदर महसूस करता है, शामिल करता है, पाता है आपको खुद के अंदर। तो गाइज़ ये थी आपकी CANDLE WAX READING। कैंडल ख़त्म हो चुकी है। बहुत हैवी इमोशंस है यहाँ पर, बहुत सॉलिड यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ऐसा दिख रहा है कि एक व्यक्ति है जो बहुत कठोर बनकर बैठा हुआ है, पर सिर झुका हुआ है। देख लीजिए, जैसे कोई सिर झुकाकर अपना सब कुछ आपकी तरफ समर्पित करना चाह रहे हैं।
झुका है आपके सामने, झुक रहा है आपके सामने। ऐसा ही कोई ठोस रिश्ता, ऐसा ही ठोस कमिटमेंट ये व्यक्ति आपको देना चाह रहे हैं। और ये शायद ये कहना चाह रहे हैं कि मैं तुम्हारे सामने फाइनली देखो मैं कैसे झुकी गया, तुमसे बढ़कर कोई नहीं है मेरे लिए। मैंने कैंडल को डुबोकर छोड़ दिया है नीचे गाइस, इसके नीचे कुछ नहीं है, फिर भी ये बुझ नहीं रहा। आप देख लो, इस कैंडल के नीचे कुछ नहीं है, शायद कुछ देरों बाद बुझ जाए, पर इस व्यक्ति की फीलिंग, भावना, प्यार आपके लिए बिल्कुल ऐसे ही जलते हुए इस कैंडल की तरह है जो बुझने का नाम नहीं ले रही, जो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। आपका प्यार का जो ज्वाला है ना, वो वैसा ही है, ठीक ऐसे ही कि पानी भी इसे नहीं बुझा पा रही, हवा भी इसे नहीं बुझा पा रही। जल रहा है इस व्यक्ति के अंदर आपके आपके प्यार का दिया जो दूर होकर भी दूर नहीं हो पाया। लॉट्स ऑफ लव, बहुत सारा प्यार इनकी तरफ से आपको। ये व्यक्ति एक दिन आपसे आकर ऐसे ही कहेगा कि देखो मैं तुम्हारे सामने सब कुछ छोड़कर आया हूँ, मैं तुमसे नहीं भाग सकता, मैं तुमसे दूर नहीं हो सकता। ऐसे ही ये व्यक्ति अपने आप को आपकी तरफ समर्पित करना चाह रहे हैं, जैसे इस पिक्चर में आपको दिख रहा है, एक व्यक्ति है जो नतमस्तक है, जो सिर को झुकाए हुए हैं आपके सामने कि देखो मैं आ गया हूँ तुम्हारे पास, सब कुछ छोड़कर, सब कुछ त्याग कर तुम मुझे अपना लो। बहुत अद्भुत। तो गाइस चलिए अब इसे हम ऐसे ही छोड़ देते हैं, इसका जब वक्त होगा ये बुझेगा, क्योंकि पानी के संपर्क में जब आग आता है तो चंद सेकंड भी नहीं टिकता। पर देखो ये डूब कर भी जो है जल रहा है, पानी के अंदर तैर रहा है। <clears throat> प्यार की शक्ति बहुत है, बहुत ख़ास है, बहुत ऊंची है। इसे ही कहते हैं मिराकल, या इसे ही कहते हैं ईश्वर का चमत्कार।
तो चलिए अब टैरोट से हम कुछ और चीज़ें क्लैरिफाई करते हैं। हे गाइस, welcome back. तो चलिए अब टैरोट से भी हम थोड़ी रीडिंग कर लेते हैं और इन चीज़ों को मैच करने की कोशिश करते हैं कि जितनी भावनाएं दिखी है वो क्या परफेक्ट भावनाएं निकल कर आई है या उसमें कुछ हेर फेर हुआ है। टैरोट हम क्लैरिफाई के लिए करते हैं CANDLE WAX READING में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टावर, क्या सोचते हैं ये व्यक्ति? Ace of air, four of water, queen of fire, six of air, magician. Wow, दो कार्ड इस डेक से भी मैं ले रही हूँ। टेम्परेंस, किंग ऑफ कप्स। देखिए तो गाइस, चलिए साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। आज साइन और एलिमेंट में निकल कर आया है सेजिटेरियस स्ट्रांग, ठीक है। इसके अलावा वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, एयर साइन जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, fire sign Leo, Sagittarius, Aries, Singh, धनु और मेष राशि। तो क्या है इस व्यक्ति का सोच, इस व्यक्ति की थिंकिंग आपको लेकर? जब ये व्यक्ति होते हैं तन्हा, जब इस व्यक्ति के पास करने को कुछ नहीं होता, बोलने को कुछ नहीं होता, जब ये बिल्कुल मायूस या तन्हाई में अकेले बैठे होते हैं, तो कैसा महसूस करते हैं ये व्यक्ति? तो जैसा कि मैंने आपसे शुरुआत में ही कहा कि एक कुछ खट्टापन है, ये कहा था मैंने कि कुछ खट्टापन तो नज़र आया है रिलेशनशिप को लेकर, है ना। तो देखो टावर यहाँ पर वो खट्टापन है जो मुझे दिखा है। ये व्यक्ति जब अकेला होता है तो इसे ऐसा लगता है कि कैसे हो गया या क्यों हो गया या कैसे इतना हंसता खेलता हुआ मुस्कुराता हुआ रिलेशनशिप जो है पल में जो है राख बन गया। राख बनने वाली एनर्जी ही होती है टावर। और इस रिश्ते का ख़त्म होना या इस रिश्ते का जड़ से मिटना या इस रिश्ते का टूटना, कहीं ना कहीं इसे ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा परेशानी का सबब मानता है कि अच्छा नहीं हुआ, जो भी हुआ रिश्ते का अंजाम अच्छा नहीं हुआ, इस रिश्ते को टूटने से बचाया जा सकता था, इसे जो है राख होने से बचाया जा सकता था, इसे जलने से बचाया जा सकता था, क्योंकि बर्बादी यहाँ पर सिर्फ आपकी नहीं हुई है। इस व्यक्ति को ऐसा फील होता है क्योंकि टावर में हमेशा दो शख्स गिरते हुए नजर आते हैं, दो शख्स जिसने एक उम्मीदों का भरोसा का जो है घर बनाया होता है, रिश्ता बनाया होता है, तो टावर के टूटने पर वो घर तो टूटता ही है, वो व्यक्ति भी टूट जाता है और उसके साथ जुड़ा हुआ वो दूसरा व्यक्ति भी टूट जाता है। तो इस व्यक्ति को ये नागवार गुजर रहा है कि जिस ढंग से रिलेशनशिप आज नहीं बची है, जिस ढंग से रिश्ते का नामो निशान मिट गया है, वो चीज़ें इस व्यक्ति को बहुत ज़्यादा दर्द और तकलीफ पहुंचा रही है। दर्द और तकलीफ इसलिए पहुंचा रही है क्योंकि टेम्परेंस यहाँ पर दिख गया है। टेम्परेंस से बड़ा दर्द और तकलीफ किसी और कार्ड में नहीं नजर आएगा आपको। ये एक ऐसा रोग होता है जो मन से शुरू होता है, जो दिमाग से शुरू होता है, जिसका शरीर से कोई रिलेशनशिप हो या ना हो, पर व्यक्ति जब अंदर से ही अपने आप को खोखला महसूस करेगा ना, तो उसका ना शरीर उसका साथ देगा, ना उसका आत्मबल आत्मसम्मान उसका साथ देगा, ना उसका दिमाग कुछ कर पाएगा, ना उसके कदम कुछ कर पाएंगे, ना उसके हाथों से कुछ काम हो पाएगा। तो इस तरीके से एक रिश्ते ने कहीं ना कहीं एक इंसान को ही जो है ख़त्म होने पर मजबूर कर दिया है। बहुत ज़्यादा ये व्यक्ति अभी अगर हम इसके बारे में देखें तो सादगी बहुत ज़्यादा इसके अंदर नज़र आती है, बहुत ज़्यादा पेशेंस का लेवल भी बहुत बढ़ गया है इस व्यक्ति का, ऐसा नज़र आता है। कहीं ना कहीं इतनी ज़्यादा सादगी से ये व्यक्ति अपनी ज़िंदगी जी रहा है। सादगी का मतलब ये नहीं है कि इसके अंदर पेन नहीं है, सादगी का मतलब ये नहीं है कि ये व्यक्ति जो है दुख या दर्द महसूस नहीं कर रहा। हर तरीके का इमोशंस है यहाँ पर, क्योंकि इमोशनल जो डिस डिसअटैचमेंट हुआ है ना, जो इमोशनल इमोशंस आपके साथ जुड़े हुए थे, वो जब अचानक से उसमें ब्रेक आ गया, अचानक से जो है एक रिलेशनशिप जो चल रहा था अचानक से जब स्टॉप हो जाता है, तो इंसान को लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया है, अब ज़िंदगी में जीने की कोई वजह नहीं बची है। तो वैसा ही ये स्ट्रेस या वैसा ही ये व्यक्ति तनाव अपने अंदर हर पल महसूस कर रहा है, जिसने जो इसे हमेशा जो है आहिस्ता आहिस्ता करके स्लो पॉइजन की तरह जो है काम कर रहा है। ये व्यक्ति खुद में जो है बीमारी भी महसूस करता है, खुद को जो है स्वस्थ कभी महसूस नहीं करता। ये व्यक्ति खुद को तकलीफों में घिरा हुआ महसूस करता है और बहुत ज़्यादा ये व्यक्ति अपने आप को लेजीनेस यानी कि आलस्यपन जो है इसको अपने शरीर के अंदर महसूस कर महसूस होता है। अब शरीर के अंदर आलस्य इसलिए महसूस होता है क्योंकि मन का कोना कहीं ना कहीं दर्द से भरा हुआ है।
मन के कोने में कहीं ना कहीं वो दिया नहीं जल पा रहा है ना। तो कोई व्यक्ति है जो आपसे दूर, बहुत दूर बैठा हुआ है, पर नज़दीक इतना है कि वो नज़दीकी दिल से जुड़ा हुआ नज़दीकी है आपके साथ, शरीर से अलग है पर दिल से जो है आप इनके अंदर बह, बहते हो या बसे हुए हो। और कहीं ना कहीं टावर का जो झटका लगा है उस झटके ने इस व्यक्ति के दिल पर भी जो है चोट पहुंचाई है। अब टेम्परेंस के नीचे जो है किंग ऑफ कप्स आपको दिखेगा। किंग ऑफ कप्स का मतलब क्या है? मैंने अभी आपसे शुरुआत में यही वर्ड, वर्ड कहा था कि नज़दीक होने से ही सिर्फ प्यार नहीं होता है ना। सिर्फ पास पास अगर आप बिल्कुल टच में हो, स्किन टू स्किन वाला टच है, फेस टू फेस आप लोग बैठे हो, बिल्कुल एक दूसरे की सांसों को महसूस कर रहे हो, तभी प्यार होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये मैंने शुरुआत में ही कैंडल में कहा था आपसे। तो वही चीज़ आपको किंग ऑफ कप्स में दिखेगा कि नज़दीकियाँ भले ही ना हो, पर एक व्यक्ति जो दिल से आपसे नज़दीक है, जो दिमाग से आपसे नज़दीक है, जो फीलिंग्स से आपके साथ टच में है, जो आपकी आपके लिए फिक्रमंद है, जो आपके प्यार के एहसास से जी रहा है, जो आपको एक तरफा अकेला, सिंगल, सोलो है ना, वन साइडेड कोई भी आप नाम दे सकते हो, ऐसा प्यार आपसे दूर बैठकर कोई व्यक्ति कर रहा है तो इससे बड़ा प्यार की परख या इससे बड़ा प्यार का एहसास क्या हो सकता है, है ना। आप ऐसा सोच रहे हो कि टावर आ गया, आप ऐसा सोच रहे हो कि ये व्यक्ति जो है <clears throat> रिश्ते को ख़त्म करके है ना अपनी ज़िंदगी जी तो रहा है, पर मुझे जो है ज़िंदगी, मेरी जो है ज़िंदगी ख़त्म करके गया है। पर आपके, आपको इस गलतफहमी से निकलना होगा गाइस। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगी, क्योंकि आपको नहीं पता कि इस दुनिया के ही एक कोने में है ना, आपके ही शायद आसपास हो ये व्यक्ति, पर इस दुनिया के ही एक हिस्से में ये व्यक्ति रहता है जो आपसे प्यार करता है। इससे बड़ी खुश खुशनसीबी वाली बात क्या हो सकती है। अब किंग का कार्ड तो हमेशा बलिदान को दिखाएगा ही, सेक्रीफाइस को दिखाएगा कि, कि किसी व्यक्ति ने किसी और चीज़ की वजह से या किसी और कारण से जिसे वो हैंडल नहीं कर पाया, जिसे वो सॉल्व नहीं कर पाया, तो इस वजह से उसने अपने प्यार को किसी और के लिए त्यागा है, है ना। तो त्याग वाला, बलिदान वाला जो है ये टावर आया है। ये इस टावर के पीछे का मकसद आपके ज़िंदगी को ठेस पहुंचाना या आपके भावनाओं को ठेस पहुंचाना बिल्कुल नहीं था। इस टावर के पीछे एक मकसद था और वो मकसद था कि हमारा प्यार भले ही अधूरा रह जाए, हमारा प्यार भले ही साथ हो ना हो, पर हमारे प्यार की वजह से किसी और को आँच नहीं आनी चाहिए। इस तरीके का बलिदान इस व्यक्ति ने दिया है और ये बलिदान देने के बाद ये व्यक्ति खुद भी तो उसी टावर के साथ टूट गया, इसका दिल टूट गया और इसके दिल की हसरतें ऐसी है ना जिस हसरतों को कोई और फिर पूरा नहीं कर सकता। यानी कि आपके साथ ये व्यक्ति खुश होना जानता है, आपके सामने ये व्यक्ति आपके साथ होकर रोना जानता है, पर आपसे अलग होकर ये व्यक्ति जीना नहीं जानता, है ना। आप इनके लिए क्या हो ये बात आप इनसे पूछो, आप कितना मायने रखते हो, आपकी आपकी कितनी कीमत है, आपकी कितनी वैल्यू है, आपका प्यार कितना निस्वार्थ है, ये व्यक्ति जानता है। और आपके ही जैसा इस व्यक्ति का भी प्यार आपके लिए है, जबकि आप दोनों के बीच में नज़दीकी बिल्कुल है ही नहीं।
अब बात करते हैं फोर ऑफ वाटर के बारे में। फोर ऑफ कप्स का कार्ड क्या होता है, है ना। फोर ऑफ कप्स का कार्ड हमेशा आ, ऐसा होता है कि किसी भी चीज़ को पाकर संतुष्ट ना होना, है ना। आप ज़िंदगी में कुछ भी हासिल कर लो, आप ज़िंदगी में वो मुकाम भी हासिल कर लो, वो धन भी हासिल कर लो, मन चाहा बहुत खूबसूरत अगर आपको पार्टनर भी मिल जाए, है ना, आपसे बेहतर भी शायद इस व्यक्ति को कोई मिल जाए, फिर भी उन लोगों की कीमत या उन लोगों के आसपास भी जो है आपकी एनर्जी नहीं फटकती। आप इतना ज़्यादा इस व्यक्ति के लिए अहम हो, आप इतना ज़्यादा इस व्यक्ति के लिए खास हो, आप वो हो जो इस व्यक्ति के मन को, तन को, दिमाग को, इनके शरीर को संतुष्टि देते हो। यानी कि डिज़ायर वाली एनर्जी होती है कि हमें नहीं चाहिए वो चीज़ें, है ना, हमें वो चाहिए, है ना, हमें वो चाहिए जिसके लिए मेरा मन तड़प रहा है, जिसके लिए मैं बीमार हो गया हूँ, जिसके साथ रिश्ता जोड़ने के लिए मैं बेताब हूँ, मुझे वो चाहिए। तो इस तरीके का जो है इंटरेस्ट का ख़त्म हो जाना, उन चीज़ों में इंटरेस्ट ख़त्म हो जाना जो चीज़ें ऑलरेडी आपके इस पर्सन के पास है, यानी कि एक्सपेक्टेशंस बहुत अलग है और रियलिटी में हो कुछ और रहा है। चाहत है आपकी, प्यार है आपके साथ, वन साइडेड लव कर रहा है आपके साथ, पर दिया जा रहा है कुछ और, चाहे ईश्वर की तरफ से या कुछ और, कुछ और ऑप्शंस है ना, पर उन ऑप्शंस में इस व्यक्ति की रत्ती भर भी जो है दिलचस्पी नहीं नजर आती। दिलचस्पी तो अब जिंदगी में भी जो है इस व्यक्ति की नजर नहीं आ रही है, क्योंकि क्वीन ऑफ फायर का कार्ड आया है जो आपके बारे में ये दिखाता है कि शायद प्यार का अनुभव तो यहाँ पर ऑलरेडी आपसे हो चुका है, पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने आपके साथ वो सुख भी पाए हैं जो, जो इस व्यक्ति की हसरतों को पूरा करता है। क्वीन ऑफ फायर हमेशा फुल ऑफ अट्रैक्शन वाली जो है किसी व्यक्तित्व की एनर्जी होती है। एक व्यक्ति जो किसी को बहुत ज़्यादा अपनी तरफ आकर्षित करता है, एक व्यक्ति ऐसा है जिसके अंदर हर अदा खूबसूरत लगती है, जिसके बोलने का भी तरीका अच्छा लगता है, जिसके नाराज़ होने का भी तरीका अच्छा लगता है, जिसके, जिसके जो है रूठने का भी तरीका अच्छा लगता है और उसके साथ क्लोज होने का, नज़दीक होने का जो है वो तरीका भी जो है इस व्यक्ति को भाता है। यानी कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा डूबा हुआ ये व्यक्ति नज़र आता है, आकर्षित बहुत है। और मैंने आपसे शायद ये भी कहा था कि अगर ये व्यक्ति बार बार अपने फ़ोन को चेक करता है तो उसके पीछे का कारण आप हो, है ना। तो वो अट्रैक्शन आपको यहाँ पर भी समझ में आएगा कि क्यों ये व्यक्ति बार बार जो है अपने फ़ोन को देखता है कि कहीं कोई कॉल तो नहीं आ गया या कहीं कोई मैसेज तो नहीं आ गया या कहीं आप तो जो है ऑनलाइन नहीं हो। मतलब इस तरीके की चीज़ें आपकी तरफ जो है ये व्यक्ति खुद को रोक नहीं पाता है और बार बार इसका ध्यान जो है फ़ोन की तरफ आपकी ही वजह से चला जाता है। तो बहुत ज़्यादा जो है अट्रैक्शन आपकी तरफ, फिजिकल अट्रैक्शन जिसे हम कहते हैं, वो अट्रैक्शन भी इनका आपकी तरफ है। पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपको, आप में जो है थोड़ा सा अजनबीपन भी इसको दिखता है कि थोड़े से बदले हो या थोड़ा सा अजनबी बिहेव कर रहे हो आप, थोड़ा सा जो है इग्नोर, इग्नोरेंस वाला बिहेव आपसे हो रहा है, आप इन्हें ऐसा बर्ताव कर रहे हो कि आप इनको इग्नोर कर रहे हो। तो थोड़ा सा आपके अंदर चेंजेस भी इस व्यक्ति को नजर आया है और ये जानता है कि आज क्यों आप ऐसा हुए हो। आपके ऐसा होने के बीच पीछे का जो मुख्य कारण है वो टावर है। टावर ने ही आपको बदला है, टावर ने ही आपके इच्छाओं को, ख्वाहिशों को चेंज कर दिया है, टावर ने ही आपको प्यार वाले इंसान से एक जो है थोड़ा खुदगर्ज या थोड़ा अपने बारे में सोचने वाला इंसान बना दिया है। तो इस बात की हकीकत को भी ये व्यक्ति इनकार नहीं करता कि मेरा, मैं ही कारण हूँ, मेरी ही वजह से ये व्यक्ति बदला है। फिर भी जो है आपके बदलाव ने भी इस व्यक्ति को आपके पीछे आने से रोका नहीं है। ये व्यक्ति आपके पीछे बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा आकर्षित भी होता है। अब बात करते हैं हम सिक्स ऑफ एयर के बारे में। और सिक्स ऑफ एयर का मतलब क्या होता है, <clears throat> थोड़ा सा जो इनके मन में एक बात का और भी जो है अफसोस है या बोझ आप इसे मान सकते हो, बोझ है आपका करीब होकर भी आपका साथ ना दे पाना, है ना। आपके करीब होकर भी हमेशा ये व्यक्ति दूर ही जो है रहने की कोशिश इसने की है, दूरी बनाने की कोशिश की है, दूर जाने की कोशिश की है, है ना। और ये व्यक्ति इस बात को भी फुल्ली एग्री करता है, मानता है, एक्सेप्ट करता है कि दूर रहना या दूर हो पाना ये मेरे बस की बात नहीं है, क्योंकि दूर जब तक मैं रहूँगा उससे जो है मेरे ही स्वास्थ्य पर समस्या आएगी, मेरे ही ज़िंदगी पर समस्या आएगी। मैं भागना चाह रहा हूँ पर मुझे जो है वक्त या मुझे जो समय है मुझे फिर से लाकर वहीं पर खड़ा कर देता है, उसी दर्द में खड़ा कर देता है। ऐसी ऐसी परेशानी के बीच में ज़िंदगी जी रहा हूँ तो भागकर कोई फ़ायदा नहीं है। प्रॉब्लम से भागकर कभी भी सॉल्यूशन नहीं होता, कभी भी सॉल्व नहीं होता। अगर इसे अगर इसे इस दर्द से निकलना है, है ना, अगर इस, इसे इस टावर को बनाना है, इस रिश्ते को फिर से बनाना है, तो ये व्यक्ति ये जान चुका है कि वापस लौटना पड़ेगा, है ना, मुझे वापस लौटना पड़ेगा। तो ये वापस लौटने की एनर्जी यहाँ पर ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा महसूस करता है कि कैसे भी मैं रास्ता बना लूँ, कैसे भी करके मैं कोई उपाय कर लूँ, या कैसे भी करके मैं कुछ ऐसा करूँ कि उसके साथ जो है मेरी नज़दीकी बढ़ जाए, वो मुझ पर ट्रस्ट करने लगे, क्योंकि उसका ट्रस्ट अब नहीं रहा मेरे ऊपर। तो ये जो है शिफ्टिंग वाली एनर्जी, वापसी वाली एनर्जी जो है इनके अंदर नजर आई है। लॉन्ग डिस्टेंस का भी कुछ केसेस में ये दिखता है कि बहुत व्यक्ति जो है थक हार कर जो है इसने जो है उस जगह को ही छोड़ दिया जहां पर आप रहा करते थे, या कंट्री को ही छोड़ दिया, या शहर से ही अलविदा कह दिया, ऐसा कुछ नजर आता है। तो जो भी हो, एस ऑफ एयर का कार्ड आया है जो ये बता रहा है कि शुरुआत अगर करनी है आपके साथ तो कैसे कैसी शुरुआत करनी है। ये व्यक्ति जानता है ज़्यादा मतलब समय से ज़्यादा समय ले लिया है इस व्यक्ति ने, है ना, क्योंकि किंग ऑफ कप्स ऐसे भी इमोशंस को कंट्रोल करना, जो भी मन के अंदर है आपके लिए प्यार है या कोई भी रिग्रेट है, टावर आने का, रिश्ता टूटने का जो भी रिग्रेट है, ये इसे शांत होकर इसे मन के अंदर दबा रहा है। पर ये व्यक्ति नहीं चाह रहा कि ऐसा कुछ हो। ये व्यक्ति चाह रहा है कि रिश्ता कुछ स्पीड पकड़े या रिश्ता कुछ आगे बढ़े, थोड़ी तेजी आए इस रिश्ते में। चाहे मैं बोल नहीं पा रहा पा रहा हूँ तो मैं उसे बोल बोल दूँ, समझा दूँ कि मैं कैसा हूँ और कैसी फीलिंग रख रहा हूँ, जो चीज़ें कह नहीं, कहीं नहीं जा रही है उसे कहना चाह रहा हूँ। रिश्ता बहुत स्लो हो चुका है, मैं उसकी तरफ कितना ज़्यादा अभी भी जो है अपनी निगाहों से उसे जी भर कर देखना चाह रहा हूँ, उसे जो है उसके हाथों को पकड़ना चाह रहा हूँ, उसके साथ नज़दीकियाँ बढ़ाना चाह रहा हूँ। उसको मैं जो है स्पीड में, मतलब रुकना नहीं, क्योंकि रुकी हुई तो एनर्जी है। टेम्परेंस ने इसके रुके होने को दिखाया है, इसके शांत होने को दिखाया है, पर ये व्यक्ति ऐसा नहीं चाह रहा। चाह रहा है कि बिगनिंग भी हो जाए तो फटाफट से हो जाए, बातचीत हो तो फटाफट से हो जाए, रिलेशनशिप को की जो प्रॉब्लम सॉल्व होनी है वो जल्द से जल्द हो जाए। तो ये जल्दबाजी में बहुत ज़्यादा दिखा है आपका पर्सन। जैसे कि हम कभी भी एयर को, हवा को, ऑक्सीजन को कैद नहीं कर सकते, है ना, वो जो है कहीं पर भी आ, आ जा सकती है। तो इसी तरीके से ये व्यक्ति भी आपके जीवन में आना चाहता है, बहुत जल्दी आना चाहता है। तो बिगनिंग ये व्यक्ति आपके साथ करना भी चाह रहा है, उसके बारे में भी बहुत ज़्यादा सोच रहा है। पर कुछ ना कुछ ऐसा लग रहा है कि जैसे कि मैजिशियन यहाँ पर आया है, तो मैजिशियन हमें बताती है कि कुछ तो है जो आ, कुछ तो है जो अपने हक से बाहर की चीज़ें हैं, कुछ तो है जो सपना तो है, इच्छा तो है पर पूरा नहीं हो पा रहा, कुछ तो है जो हासिल भी करना है पर हासिल करने की वजह नहीं मिल पा रही है ना, यानी कि आपका प्यार या रिलेशनशिप का बनना इससे नहीं हो पा रहा। तो जब नहीं हो पाता तभी जाकर इंसान चमत्कार की जो है इच्छा करता है, चमत्कार होने पर या ईश्वर के ऊपर छोड़ता है। तो मैजिशियन भी यही कह रहा है कि इस व्यक्ति के लिए भी आपका प्यार एक चमत्कार से कम नहीं है। ये जानता है कि बहुत मुश्किल है, इस टावर को जोड़ना बहुत मुश्किल है, है ना, क्योंकि हम दोनों के बीच में एक बहुत लंबा डिस्टेंस आ चुका है, बहुत लंबी जो है गैप आ चुकी है, क्योंकि मैंने बोला नहीं, क्योंकि मैं चुप रहा। डिस्टेंस के बाद, ब्रेकअप के बाद मुझे करना चाहिए था, पर मैं शांत हो गया, मैंने इस रिश्ते को बनाने के लिए कुछ भी मेहनत नहीं की है। तो बहुत फासला आने के बाद अब ये व्यक्ति किसी चमत्कार का जो है इच्छा कर रहा है, मैनिफेस्ट भी कर रहा है, दुआएं भी प्रेयर्स कर रहा है कि ऐसा कुछ हो जाए कि आप दोनों के बीच की सारी की सारी जो भी तकलीफें हैं जिसकी वजह से आप लोग दूर हो रहे हो वो खत्म हो जाए। तो अट्रैक्शन तो हाई लेवल का ही है, अट्रैक्शन तो भरपूर है आपकी तरफ। जितना भी दूर होना है या दूर करने की कोशिश ये व्यक्ति करेगा उतना ही अपने आप को आपके ही नज़दीक या आपके ही समीप ये व्यक्ति खुद को पाता है, खड़ा खड़ा पाता है, आपके ही अंदर ये व्यक्ति खुद को महसूस करता है। तो ये नहीं हो पा रहा, इस व्यक्ति से आपसे दूर जाना नहीं ये कर पा रहा, तो कोई ना कोई मिराकल चाह रहा है। और अद्भुत बात ये है कि मिराकल वाली ही एनर्जी आई है कि मिराकल होगा। मैजिशियन का मतलब ही होता है कि अद्भुत और अकल्पनीय घटना और अनएक्सपेक्टेड टाइमिंग में बिना ईश्वर सोचे सोचेंगे या ना आपके पर्सन सोचेंगे ना आप सोचने का मौका आप पा सकोगे। ऐसे ही कुछ मिराकल यहाँ पर डेफिनेटली इनकी एनर्जीज में दिखा है कि ये कुछ ऐसा कर देंगे आपके साथ, या ऐसा कुछ बोल देंगे आपको, या ऐसा जो मन की भावनाएं जो बहुत ज़्यादा यहाँ पर गुमसुम सी नजर आई है, कहने का मन है पर कह नहीं पा रहे, तो हो सकता है कि अचानक से ये कुछ ऐसा हो जाए कि ये व्यक्ति अपने मन की दबी हुई भावनाओं को आपके सामने अब एक्सप्रेस कर दे। तो चलिए अब कुछ मैसेजेस हम देख लेते हैं गाइस।
I see why everything happen the way it did. अब अब इस व्यक्ति को समझ में आ रहा है, ये गिरा था अचानक से तो मैंने आज उठा लिया गाइज। मैं हालांकि मैं गिरे हुए कार्ड्स लेती नहीं हूँ, आप जानते हो मेरी हैबिट। तो ये कह रहे हैं कि अब मुझे पता चल रहा है कि जो भी हुआ वो क्यों हुआ, यानी कि कहीं ना कहीं आप नहीं समझ पा रहे हो कि इंसान के आंखों से वो पर्दा हट गया है, या इंसान को इस टावर के गिरने का मतलब पता चला है कि क्यों हुआ, क्या कमज़ोरी रह गई, कहाँ पर कमी रह गई, मैंने कितना किया, उसने कितना किया, कमज़ोरी किसकी थी, गलती किसकी थी, किसने ज़्यादा स्वार्थ को जो है प्रायोरिटी दी, किसने जो है सेक्रीफाइस किया। तो हर चीज़ जो है इस व्यक्ति को अब समझ में आ रही है कि जो हुआ वो क्यों हुआ, किस वजह से हुआ। वो वो उन चीज़ों को, गलतियों को कह लीजिए या उस समय को जो है ये व्यक्ति फील करता है कि जो हुआ है वो किसी कारण की वजह से हुआ है, और शायद अपने आप को ये व्यक्ति वो कारण मानता है। किंग ऑफ कप्स की ही एनर्जी आई है, आपको मिला है। ये कह रहे हैं कि मेरा दिल तुम्हारा ही है। हार्ट चक्रा यहाँ पर टेम्परेंस ने दिखाया था कि पेन है, बहुत बड़ी पेन है, और बहुत बड़ी पेन में जो है ज़िंदगी जी रहा है ये व्यक्ति, और हर इसकी हर धड़कन और इसकी हर सांसें बस यही कहती है, इसे यही जो है आदेश देती है कि तुम्हारा दिल तुम्हारा नहीं है, ये तुम्हारा दिल उसका हो चुका है, ये दिल तुमने किसी और को दिया था, अभी तक उसका ही है, उसका ही इस पर हक है, तुम्हारा हक नहीं है। तो ये व्यक्ति समझ चुका है टेम्परेंस में, स्पिरिचुअल अवेकनिंग का जो अभी जर्नी है इसमें ये समझ गया है कि ये जितना भी चाहे तो भी अपने दिल पर खुद का हक नहीं जो है रख सकता, क्योंकि इसका दिल अब आपके हक के अधीन है, आपका हो चुका है इस व्यक्ति का दिल। मास्टर, तो यहाँ पर नंबर फिफ्टीन की एनर्जी आई है। कहीं ना कहीं गाइज <clears throat> आप बहुत ज़्यादा आपका, आप दोनों का जो रिलेशनशिप है ना, मैं देख रही हूँ कि ये किसी न किसी ईश्वर, मतलब हर इंसान का अपना अपना धर्म होता है, अपना अपना रिलीजन होता है, कोई किसे मानता है, कोई किसे मानता है, पर डेफिनेटली आप दोनों का दिल यहाँ पर ऊपर वाले के घर में सुरक्षित है गाइस। आप दोनों का प्यार यहाँ पर सुरक्षित है, है ना। ये ये रिलेशनशिप नंबर फिफ्टीन यहाँ पर खास है। नंबर फाइव और वन भी यहाँ पर खास है। मास्टर का मतलब ही है एंजल्स, मास्टर का मतलब ही है यूनिवर्स, मास्टर का मतलब ही होता है गुरु या गाइडेंस देने वाला कोई, है ना। आप दोनों का दिल इसी तरीके से, जिस तरीके से इस पिंजड़े के अंदर एक दिल सुरक्षित है, आप दोनों ये यकीन करो कि आप दोनों का रिलेशनशिप भी ईश्वर के नज़रों में, ईश्वर के हाथों में प्रोटेक्टेड है, सुरक्षित है। मास्टर्स है जो आप दोनों की रक्षा कर रहे हैं, आप दोनों की रिलेशनशिप की रक्षा यहाँ पर कर रहे हैं। True love, king of cups से बड़ा ट्रू लव कुछ होता नहीं है। ये आए ना आए फिर भी मैंने आपको तभी कह दिया था कि इस दुनिया के एक कोने में किसी एक घर के अंदर एक ऐसा शख्स बैठा हुआ है जो दिल से आपका है, जो दिमाग से आपका है, जो सोच आप, सोच आपसे रखता है, जिसका जीवन आपके लिए ही है, है ना। वो व्यक्ति दूर होकर भी, है ना, ये व्यक्ति आपसे प्यार करता है, नज़दीक नहीं है पर फिर भी इस व्यक्ति का प्यार अमर है। तो ट्रू लव यहाँ पर ऑलरेडी ईश्वर की तरफ से आ ही चुका है कि सच्चा प्यार ये व्यक्ति आपसे करते हैं। नंबर फाइव की एनर्जी आई है, आउटसाइडर का कार्ड आया है और आउट, आउट, आउटसाइडर का मतलब होता है बाहर वाला या बाहर वाली, कोई है जो आपके जीवन से अभी बाहर है, आपके जीवन के अंदर नहीं है, आपके जीवन में आकर जो है वो हुकूमत नहीं कर पा रहा, आपको आकर वो कंट्रोल नहीं कर पा रहा, आपके प्यार पर वो अपना हक नहीं जमा पा रहा, आपके, आप जो भी कर रहे हो उस पर इस व्यक्ति का कोई भी हक नहीं है, ऐसा ये व्यक्ति अभी समझ रहा है। आपके जीवन में आना, आपके जीवन में हक देना और आपको कंट्रोल करना, आपके प्यार पर अपना अधिकार जमाना ये व्यक्ति चाह रहा है, पर उसे वो आने का अधिकार नहीं दिया गया है। ईश्वर शायद इस व्यक्ति को परख रहे हैं, ईश्वर इस व्यक्ति के प्यार को भी परख रहे हैं और शायद आपके दिल का दरवाज़ा उस दिन खुलेगा जब ये व्यक्ति अपनी इस स्लो एनर्जी से निकलेगा, परफेक्ट होकर निकलेगा, अपनी गलतियों को मानकर ये व्यक्ति सुधर कर, बदल कर अपनी स्थितियों का सामना करने का जिस दिन इस व्यक्ति के अंदर वो ताकत होगी, ये व्यक्ति डेफिनेटली टेम्परेंस से निकलेगा और वो व्यक्ति इस दरवाजे को और इस दरवाजे पर लगे हुए ताले को डेफिनेटली खोलेगा। ठीक है, तो अभी तो ये व्यक्ति आपके जीवन में अपना हक मान मानना चाह रहा है, हक लेना चाह रहा है, पर उसे वो हक मिला नहीं है या ये वो हक पाने के अभी सक्षम नहीं हो पाया है ईश्वर के हिसाब से। ठीक है, तो गाइज़ ये थी आपकी रीडिंग। I hope आपको समझ में आई है, I hope आपको पसंद आई है। पसंद आई है गाइज़ तो सभी मिलकर इस रीडिंग पर एक एक लाइक कर देना, कमेंट कर देना, हो सके तो थोड़ा सा शेयर कर देना। इतना ही आप सभी का मेरे लिए बर्थडे गिफ्ट होगा अगर आप इसे शेयर कर दोगे तो, ठीक है। इतना कहते हैं गाइस, अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आप सभी को रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।